हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया एकदम। तो आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर Matrix का बहुत ही अच्छा सा मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शन जिसको symmetric matrix कहा जाता है, जो एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, सिमेट्रिक एंड skew symmetric. इससे लास्ट वीडियो मैंने बच्चों आपको पढ़ाया था Transpose matrix क्या होती है, उसका ट्रेस कैसे निकालते हैं। तो अगर उस वीडियो की रिक्वायरमेंट है तो पीछे देख कर आए, अदरवाइज स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं what is symmetric matrix. Properties बात तो बाद में होगी। Symmetric matrix क्या है? देखो बच्चों, concept क्या कहता है कि भैया कोई Matrix लो, उसका Transpose लो, अगर दोनों आपस में इक्वल आए एज इट इज तब तो सिमेट्रिक होगा, अदरवाइज नहीं होगा। बोलो बात समझ में आई? क्या बोला मैंने? कोई Matrix और उसका Transpose लिया, इक्वल कर दिया, इक्वल है तो सिमेट्रिक है, अदरवाइज नहीं है। देखो एग्जांपल, ए नाम की एक Matrix जो कि वन टू टू फाइव इस तरीके से कुछ है। अब निकालो इसका Transpose, ए Transpose कैसे निकालते हैं? रो को बना देते हैं कॉलम, इस रो को कॉलम बना दो। अब जरा ध्यान से देखो, क्या ये दोनों आपस में इक्वल हैं? एज इट इज सेम है बेटा। देखो देन ए और ए टी कैसे हैं? सिमेट्रिक हैं। Then A is symmetric matrix. एक ऐसी Matrix है symmetric matrix. आई बात समझ? तो अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज की इसकी। बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है ये। क्या पहली प्रॉपर्टी ने क्या कहा? If A is square matrix, result तब ट्रू होगा जब Matrix स्क्वायर टाइप की है। देन अगर ए कोई स्क्वायर Matrix है तब ए और ए का Transpose हमेशा सिमेट्रिक होगा। ए के Transpose और ए की मल्टीप्लाई का रिजल्ट हमेशा सिमेट्रिक होगा। ए और Transpose की मल्टीप्लाई का रिजल्ट हमेशा कैसा होगा? सिमेट्रिक। कब? जब स्क्वायर Matrix है। पॉइंट टू बी नोटेड। तो मैं क्या करता हूं, कोई एक पॉइंट को सॉल्व करके दे रहा हूं बच्चों में। देखो मैं बात करूं इस पॉइंट को, इसको मैं सॉल्यूशन दे रहा हूं आपको। देखना मैंने ए Transpose क्या लिया, वन टू टू फाइव। ए क्या लिया, वन टू टू फाइव। इनकी मल्टीप्लाई वन वन जा वन, टू टू जा फोर, फाइव आया, वन टू जा two, two five ten twelve आया, टू वन जा टू, फाइव टू टेन ट्वेल्व आया, टू टू जा फोर, फाइव ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन आया। ये हमारे पास आई ए प्लस ए Transpose का रिजल्ट। अब मैंने क्या कहा, sorry A into A transpose into A का रिजल्ट। अब मैंने क्या कहा कि ये सिमेट्रिक होगा क्योंकि स्क्वायर Matrix लिया बेटा मैंने, स्क्वायर Matrix जिसकी रो कॉलम बराबर हो। देखो इसका रो कॉलम बना के देखो, फाइव और ट्वेल्व रो को कॉलम बना दिया, इस रो को कॉलम बना दो, बोलो आए बात समझ, बिल्कुल एज इट इज सेम है। तो अगर स्क्वायर Matrix है तो रिजल्ट होल्ड होता है। सिमिलरली अब बात करते हैं when A is symmetric matrix. अब कह रहे हैं अगर ए सिमेट्रिक है देन के टाइम से ए का Transpose, ए की पावर टू एन, ए का inverse, B transpose A B will also symmetric. मतलब अगर ए सिमेट्रिक है तो सारे के सारे रिजल्ट सिमेट्रिक होंगे। के क्या है, कोई स्केलर नंबर 2 4 5 6 कुछ भी, ठीक है। ए की पावर टू एन का मतलब क्या है कि ऐसे कह लो ए की पावर टू एन, या कह लो कि ए की पावर एन और एन एक इवन नेचुरल नंबर है, क्लियर। और टू एन लगाते हो तो एन जस्ट एक नेचुरल नंबर है। मतलब कहने क्या समझो कि अगर ए स्क्वायर है, A to the power 4, A to the power 6, A to the power 8 कुछ भी है, तो अगर ए सिमेट्रिक है तो इनका रिजल्ट भी सिमेट्रिक होगा। बोलो बात समझ में आई, ठीक। सिमिलरली किसी का इनवर्स निकाला वो भी सिमेट्रिक आएगा अगर वो Matrix सिमेट्रिक रही होगी। बी Transpose ए बी भी सिमेट्रिक होगा अगर symmetric matrix है। बोले यहां तो बात समझ में आई। तो इस पर लगाते हैं एक प्रॉब्लम। तो एक क्वेश्चन करते हैं बच्चों इस प्रॉपर्टी पर। क्या कहा गया देखें हमसे, कह रहे हैं if A and B are symmetric matrices, A और बी दो Matrix हैं, दोनों सिमेट्रिक हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि ए ए डैश के बराबर और बी बी डैश के बराबर, सिमेट्रिक मतलब ये हुआ। अब तुमसे कह रहा है then A B A is, तो तीन Matrix का मल्टीप्लाई क्या होगा, skew symmetric, symmetric, diagonal, scalar. अब अगर आपको एक बात पता है कि बी का Transpose फिर ए फिर बी एक सिमेट्रिक है अगर ए बी सिमेट्रिक है, और यहां दिया गया बेटा ए बी सिमेट्रिक है, तो क्या हम इसको कुछ ऐसा फॉर्म दे सकते हैं? बिल्कुल देखें कैसे, हमारे पास लगा है ए बी ए, देखें ए और ए लास्ट में सेम नंबर है, सेम यहां बी और बी है, तो ये क्या कहता है अगर एक पर Transpose आया, एक विदाउट Transpose है, बीच में ए है, तो वो Matrix कैसी है, सिमेट्रिक। तो क्या मैं इस ए के प्लेस पर ए डैश कह सकता हूं? बिल्कुल, ए इक्वल ए डैश के, यानी कि ए डैश बी ए मेरे पास क्या बना, सिमेट्रिक बना अकॉर्डिंग टू दिस। और ये है क्या, ये यही तो लिखा है, मतलब क्या हुआ, ये Matrix symmetric matrix है। बोला है बात समझ? तो नोट करें अगला पार्ट। अब इस पे क्वेश्चन देख लो एक ही पार्ट वन के लिए। सपोज मैंने ये डिफाइन कर दिया 1 2 2 1, जो कि symmetric matrix है, दिखता है सामने से कि अगर मैंने इसको ए Transpose किया तो इसको मैंने वन टू लिख दिया, इसको टू वन लिख दिया, देखो एज इट इज है Transpose. तो कह रहे हैं कोई भी इवन पावर ट्रांजिटिव होगी, कोई भी पावर कैसे होगी, सिमेट्रिक। देखें ध्यान से, अगर मैं निकालूं A², मतलब ए की मल्टीप्लाई, मैंने क्या निकाला A², सेम की मल्टीप्लाई, देखें ध्यान से, वन वन जा वन, टू टू जा फोर यानी फाइव आया, वन टू जा टू, टू वन जा टू यानी कि फोर आया, टू वन जा टू, वन टू जा टू फोर आया, टू टू जा फोर, वन वन जा फाइव, फाइव आया। अब जरा इसका निकालें Transpose, A² का Transpose, देखें फाइव को फोर लगाया कॉलम में, इस रो को कॉलम, बोलो सेम है बिल्कुल। मतलब क्या हुआ, ये रिजल्ट भी होल्ड करता है symmetric matrix के लिए। शर्त यह है कि एन एक नेचुरल नंबर होना चाहिए। कब? जब ए सिमेट्रिक है। बोलो पॉइंट क्लियर है, मजा आ रहा है बिल्कुल ठीक। एक लास्ट पॉइंट, बड़ा अच्छा पॉइंट है, कह रहे हैं अगर ए और बी का सेम ऑर्डर है, ए और बी का सेम ऑर्डर है, तो कह रहे हैं बस और सिमेट्रिक है अगर वो, मतलब ए और बी सेम ऑर्डर के हैं, मतलब दो बाई दो, तीन बाई तीन या two by three, two by three, one by two, one by two, इस तरीके से रो कॉलम की क्वांटिटी बराबर है और वो सिमेट्रिक भी हैं। अगर ऐसा है तो उस समय पर ए प्लस बी भी सिमेट्रिक होगा और A B plus B A भी सिमेट्रिक होगा। पॉइंट टू बी नोटेड। कब होगा? जब सिमेट्रिक भी हैं, सेम ऑर्डर के भी हैं। कोई भी एक चीज नहीं हुई, मान लो सिमेट्रिक ना हो सेम ऑर्डर था तब भी नहीं है, या सिमेट्रिक है सेम ऑर्डर नहीं है तब भी नहीं है। ठीक है बच्चों, आया बात समझ? एग्जाम्पल कराऊं इसका, ठीक। सपोज मैंने ए ले लिया one two two one, A मैंने लिया वन टू टू वन और बी मैंने डिफाइन कर दिया one zero zero two. Clear है? क्या सिमेट्रिक है? बिल्कुल है। सिमेट्रिक है? बिल्कुल है। क्या निकालना है? ए बी निकालना है। देखो मल्टीप्लाई डायरेक्ट वन टू टू वन। देखो बच्चों, सब लोग समझते हैं कि Matrix की मल्टीप्लाई बहुत टफ है, मैं कहता हूँ हलवा है। देखो कैसे, वन वन जा वन, टू जीरो जा जीरो, आंसर आया वन, जीरो फोर आया आंसर, टू जीरो टू आया आंसर, टू जीरो जीरो टू आया आंसर। ए भी हमारे पास आया बच्चों। अब बी ए निकालो, अब इसको पहले लिख दो बेटा वन जीरो जीरो टू को और इसको लिख दो बाद में वन टू टू वन। देखो वन वन जा वन, जीरो टू वन आया, वन टू जा टू, टू आया, जीरो वन जा जीरो, टू टू जा फोर आया, जीरो टू वन जा टू आया।
अब हमारा काम क्या है? हमारा काम है A B plus B A निकालना। A B plus B A यहाँ निकाल देते हैं, A B plus B A, देखा ध्यान से, ए बी ए और बी ए ये, देखो पहला एलिमेंट पहले के साथ जुड़ा, one plus one two, four plus two six, two plus four six, two और टू फोर। तो ये हमारे पास आया A B plus B A का रिजल्ट। अब निकालना इसका Transpose, देखो तो A B plus B A का हम कर देते Transpose, कैसे? रो को कॉलम, रो को कॉलम, बोलो आए बात समझ? देखो है एज इट इज सेम। तो क्या याद रखना है, अगर ए बी का सेम ऑर्डर है, सिमेट्रिक है, तो उनके ये रिजल्ट भी सिमेट्रिक है। तो क्या कहानी है, स्क्वायर के लिए ये रिजल्ट ट्रू है, अकेले सिमेट्रिक के लिए ये रिजल्ट ट्रू है, सिमेट्रिक और सेम ऑर्डर के लिए ये रिजल्ट ट्रू है। तो इन प्रॉपर्टीज को याद रखें बच्चों, क्योंकि इन पर क्वेश्चन आते हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चन आते हैं जो कि हलवा होते हैं बिल्कुल। तो आज की वीडियो करते हैं फिनिश और मिलते हैं अगली वीडियो।